Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रहे हैं राइट now वो आपको लेके क्या फील कर रहे हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी से आपसे रेजोनेट होगी एंड मैटर नहीं करता आपकी राशि के हैं, किस जेंडर के। अगर एनर्जी हिसाब से मैच करती है दैट मीन्स रीडिंग आप ही के लिए है। ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है, फिर भी जो साइन हाईलाइट होंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। general reading है, जितने मैसेजेस रेजोनेट हो उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। सो, लेके प्रभु का नाम, जय siyaram। First card we have eight of pentacles, number eight August month and Taurus Virgo Capricorn आप आपके पर्सन हो सकते हैं। Number seven July month, Aries Leo Sagittarius आप आपके पर्सन हो सकते हैं। So as you can see guys, आपके जो पर्सन हैं अभी इस कनेक्शन पे काम करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे दो सिनेरियो, पहला सिनेरियो ये कि ये जो भी ब्लॉकेज इन्होंने जो पास्ट में क्रिएट किया था, जो भी वॉल क्रिएट की थी, अभी उसको हटाना चाह रहे हैं। अगर इन्होंने आपको ब्लॉक किया था तो अभी आपको अनब्लॉक करने वाले हैं, ठीक है, ब्लॉक नहीं अनब्लॉक करने वाले हैं। और दूसरा सिनेरियो ये है कि अ, ये क्या कर रहे हैं खुद को डिफेंड करने के लिए, ताकि मतलब, अ, आपके बारे में ज़्यादा ना सोचे, आपके, आपसे अपना माइंड डाइवर्ट करने के लिए ये काम में ज़्यादा बिजी, पूरा फोकस काम पे लगा रखा है ताकि इनको आपका ध्यान ना आए, ताकि, अ, ये पता है खुद को डिफेंड कर रहे हैं, डिफेंसिव, अ, एनर्जी में है, जहाँ मतलब ये च-, ये नहीं चाहते कि आपकी तरफ कोई एक्शन ले। Yes, okay, five of pentacles, number five May month आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। सेवन यहाँ पे ट्वाइस आया है, डबल सेवन ट्रिपल सेवन अगर आप लोगों को आजकल दिख रहा है तो बहुत ही पॉजिटिव साइन है, स्पिरिचुअलिटी का नंबर है। ये बोलता है कि थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी की तरफ और ध्यान दीजिए, मटेरियलिस्टिक चीज़ों को छोड़ के, बाबू सोना को छोड़ के थोड़ा सा भगवान की तरफ भी ध्यान दो, ये बताता है। सो, uh, ये कार्ड दोनों जो साथ में है, eight of pentacles with the five of pentacles, ये बता रहे हैं कि आपके पर्सन के फाइनेंसेस सही नहीं चल रहे हैं इस वक्त, जिसके लिए भी ये थोड़ी सी मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके, अ, वजह से भी ये क्या कर रहे हैं, अपने फाइनेंस को ठीक करने के लिए अपने काम पर फोकस कर रहे हैं। ओके, डेफिनेटली यहाँ पे देखिए सन एंड, uh, स्ट्रेंथ और मैजिशियन, इनका एक सपना है, मेरा एक सपना है कि एक बड़ा सा घर हो, एक बढ़िया सी गाड़ी हो, ऐसा कुछ सपना है इनका, एंड ये कुछ अचीव करना चाहते हैं। अभी आपने क्या सोचा, मैं ये बोलूँगी मेरा एक सपना है कि देखो तुझे सपनों में, हाँ वो तो देखते ही हैं, सपनों में ही तो देखते हैं, एक्शन तो लेते हैं नहीं। सो, क्या है कि आपके पर्सन का एज ऑफ नाउ इनका एक सपना जो मुझे दिखा है अभी तक की एनर्जी में, वो यही है कि इनकी first priority, I am I am frankly speaking, I am sorry to say, but हाँ इनकी फर्स्ट प्रायोरिटी राइट नाउ इनके फाइनेंसेस हैं।
ओके, थोड़ा सा कड़वा है लेकिन सत्य है। देखिए पहला ही का आप खुद देखिए कॉइन्स ही कॉइन्स हैं। ओहो, बस इसी की कमी थी। ट्रिपल सेवन हो चुका है। Okay, seven of sword, Gemini, Libra, Aquarius and eight of cups, Cancer, Pisces, Scorpio. Number eight, eight eight twice है, सो नहीं थ्राइस, क्योंकि हमें स्ट्रेंथ का कार्ड भी दिखा था, वो भी नंबर एट था। So triple eight triple seven आप लोगों को अगर ये दिख रहे हैं तो ट्रिपल एट का कार्ड अबंडेंस को बताता है, ठीक है। आपको कहीं से अबंडेंस मिल सकती है या फिर ये अबंडेंस के पीछे कुछ ज़्यादा ही भाग रहे हैं। देखिए स्नीकी बिहेवियर है, अगेन मैं बता दूं, ये प्रिटेंड कुछ और कर रहे हैं। देखिए हो सकता है ये प्रिटेंड ऐसा कर रहे हैं कि इनके फाइनेंस बहुत अच्छे चल रहे हैं, जबकि हकीकत हमने देख ली है इनके लाइफ में कुछ अच्छा नहीं चल रहा, स्पेसिफिकली इनके फाइनेंस तो बिल्कुल नहीं। ओके, अब eight of cups with seven of sword का कार्ड मुझे ये बताता है कि आपके पर्सन ने पास्ट में ये पता क्या बन के गए थे, वो बोलते हैं ना पीठ दिखा के भागना, ये इस कनेक्शन से भागे हैं, ठीक है। मैं ये नहीं बोलूँगी दुम दबा के भागे हैं, बस ये भागे हैं, ये भागे हैं। और ये भागे भी इसलिए थे कि कुछ है जो आपको नहीं पता लगना चाहिए था, या, या तो आपको पता लगा है, या फिर ये चाहते थे कि अगर ये आपसे और कनेक्टेड रहे तो शायद आपको इनका कुछ पता लग जाएगा, कुछ राज इनके, इनका आपके सामने आ जाएगा। तो मतलब ये डर गए और ये भागे हैं, ये कुछ छिपाने के लिए भागे फॉर श्योर। इन्होंने अगर मूव ऑन किया तो ये सिर्फ अपनी हकीकत छिपाने के लिए या फिर कोई ऐसी बात जो ये हाइड नहीं, सॉरी ये शो नहीं करना चाहते थे और इसको हाइड करने के चक्कर में ये भागे हैं। ओके, टावर का card with the ace of cups. Okay, देखते हैं भाई, कोई इमोशनल कनेक्शन मुझे ब्रेक होता हुआ नजर आ रहा है, इमोशनली ये ब्रेक हो रहे हैं इस वक्त। अभी इमोशन से कनेक्शन भी होता है, देखते हैं। ओ डेफिनेट डेफिनेटली एक कनेक्शन है जो, ओके एज I said, क्या कहा था, two of sword, second option. अगर सेकंड ऑप्शन कोई थर्ड पार्टी है, कोई स्पेसिफिक कोई थर्ड पर्सन है, चाहे इनकी मदर हो, चाहे फादर हो, चाहे इनका आ, बेटा हो, बेटी हो, बहन हो, आ, अच्छा मैं तो बोलना ही भूल गई, वाइफ हो, हस्बैंड हो, ठीक है, उनके साथ इनका कनेक्शन ब्रेक होने वाला है। इमोशनल बॉन्ड जो अभी तक इनको पकड़े हुए था, जिसमें ये फंसे हुए थे, है ना, तो वो आप हाई प्रीस्टेस की एनर्जी में हैं, ओके। और आपकी जो पर्सन है, ये मैं देखो एक बहुत ही स्पेसिफिक मैसेज आपको दे दूँ, यहाँ पर चैरियट विद हाई प्रीस्टेस का कार्ड ये बता रहा था कि आप ही के इनर वर्क की वजह से आपके पर्सन एक्शन लेने पे मजबूर हुए। इनका जो इमोशनल कनेक्शन जिनसे थर्ड पार्टी से था वो ब्रेक इसलिए हो रहा है क्योंकि ये आप ही के इनर वर्क का नतीजा है, आप ही के ट्रस्ट का। यूनिवर्स पे देखिए high priestess, again high priestess की एनर्जी आप ही की है गाइस। आपने बहुत काम किया है खुद पे, आपको खुद को नहीं पता आपने क्या काम कर दिया, पता है कुछ क्या कर दिया।
लेकिन हाँ, आप ही ने कुछ किया है, आप ही ने अपने पर्सन को मजबूर कर दिया लोगों से डिस्कनेक्ट होने के लिए, स्पिरिचुअल पाथ पे चलने के लिए। ट्रिपल सेवन इसलिए दिखा था, ये सेवन सेवन थ्राइस इसलिए आया था कि ये ये भी इंडिकेट कर रहा है कि आपके पर्सन अभी स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ रहे हैं। ओके, हर्मिट का कार्ड है, लोगों से डिस्कनेक्ट हो रहे हैं, खुद से कनेक्ट हो रहे हैं। कहने का मतलब ये है, ये इंसान अपनी कमियों को देख पा रहे हैं, खुद के अंदर झांक रहे हैं, अपनी अंतरात्मा की सुन रहे हैं। इनकी अंतरात्मा इनको कोस रही है कि तुमने पास्ट में खुद की गलतियों को छुपाने के लिए तुमने मूव ऑन किया था, राइट? और अब अब तुम्हें एक्शन लेना चाहिए तो तुम एक्शन भी नहीं ले रहे हो। तो मतलब ये इंसान बहुत ज़्यादा ऐसा हो रखा है इस वक्त कि इनको समझ नहीं आ रहा। लेकिन हाँ, ये लोगों से डिस्कनेक्ट होना चाहते हैं, चाहे फिर वो इनका कितना भी प्यारा कनेक्शन हो किसी के साथ। मैं आपकी बात नहीं कर रही, इस वक्त ये जहाँ कहीं भी हैं, जिन भी लोगों के साथ है, उनके साथ इनका कितना भी इमोशनल बॉन्ड हो, वो ब्रेक हो रहा है। Okay, Ace of Pentacles with Ace of Cups, दोनों ही कार्ड बता रहे हैं एक न्यू बिगनिंग, अल्टीमेटली एक न्यू बिगनिंग इस कनेक्शन में होने वाली है। आप चाहें या ना चाहें, यूनिवर्स चाहते हैं कि ये कनेक्शन फिर से स्टार्ट हो और इमोशंस विद स्टेबिलिटी, इमोशंस के साथ स्टेबिलिटी भी होगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इमोशंस होंगे फिर रन, फिर से रन कर जाएँगे ऑन एंड ऑफ, नो। ये कनेक्शन इमोशंस के साथ साथ स्टेबल कनेक्शन होगा अभी जो होगा। ओके ओके, मैंने इनको क्लैरिफाई किया है, तो देखिए कार्ड्स देखिए आप ही के सामने है। आपके जो पर्सन है, देखिए मैं एक्सप्लेन करती हूँ, इनकी इनर पीस मिसिंग है, ठीक है। इन्होंने गिव अप करने का सोच लिया, आपसे नहीं, गिव अप रन करने से सोचा है, मतलब बहुत ज़्यादा रन कर लिया, अब गिव अप कर रहा हूँ मैं, अब नहीं होगा, अब मुझे मेरे पार्टनर के पास जाना है, क्योंकि आपकी यादें इनको बहुत ज़्यादा हॉन्ट कर रही हैं, पास्ट के मेमोरीज इनको बहुत ज़्यादा हॉन्ट कर रही है। सिक्स सिक्स मुझे यहाँ पे ट्वाइस दिखा है, दैट मीन्स पॉसिबिलिटी है मैरिज की, दैट मीन्स पॉसिबिलिटी है एक ब्राइट फ्यूचर की, आपके साथ एक स्टेबल कनेक्शन आप कर सकते हैं इमेजिन। ओके, डबल सिक्स दिखा है और डबल सिक्स ट्रिपल सिक्स ये साइन है, ये इंडिकेशन है कि एक हैप्पी मैरिज को बताते हैं। ओके, सो बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है गाइस, बहुत ही ब्यूटीफुल। वैसे सारे साइन मुझे दिखे हैं। So first message from your Babu Shona is you are better than perfect. आप बहुत बेस्ट हो, मुझसे पूछो, आप बेस्ट हो, ठीक है, आपके जैसा कोई नहीं। हम्म, next next message we have, I can't stop myself for thinking about you. देखिए ये ऐसा नहीं कि ट्राई नहीं करते, ये खुद को बहुत कंट्रोल करते हैं कि आपके बारे में ना सोचे। एज I said, ये खुद का माइंड डाइवर्ट करने के लिए काम में बिजी हो रहे हैं, लेकिन फिर भी इनका आ, आ, इनको आपका ख्याल आ ही जाता है। I want marry with you. So क्या बोलते हो अभी आप? अच्छा कुछ ही मत बोलो, मैं हूँ ना बोलने के लिए, मैं बोल रही हूँ, आप सुनो। आपकी पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, marriage. I see my future with you. Oh my goodness, again confirmation, ये आपके साथ अपना फ्यूचर देख रहे हैं गाइज, ठीक है।
Sorry I am not perfect for you. Okay okay, आप परफेक्ट से भी बेटर हैं, बट ये खुद को आपके लिए परफेक्ट भी नहीं मानते। क्यों? क्योंकि पास्ट में मूव ऑन जो कर गए थे, मतलब जहां इनको आपका साथ देना चाहिए था ये भाग गए थे वहाँ से। आई सी योर पिक्चर्स, ये आपको स्टॉक कर रहे हैं, ये आपके पिक्चर्स देख रहे हैं जूम कर करके, आपके पुराने वीडियोस, जो भी मेमोरीज आप दोनों ने क्रिएट किए पास्ट में, कहीं ना उनसे कनेक्ट होते हुए नज़र आ रहे हैं। समहाउ बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है। आई रियली नीड यू, इनको आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कहीं ना कहीं आपके पर्सन इमोशनल भी हो रहे हैं guys with ace of cups. I really need you, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं। अब इनको अगर इमोशनली किसी से कनेक्ट होना है तो वो है आप। ओके, अभी सॉन्ग देखते हैं। जग घूमिया थारे जैसा ना कोई, आपके जैसा कोई नहीं है। मैंने कहा था मत मानो। Wow my favourite song, please ज़रूर सुनिएगा। तू होगा ज़रा पागल, तूने मुझको है चुना, कैसे तूने अनकहा, तूने अनकहा सब सुना। बहुत ब्यूटीफुल सॉन्ग है। मोह मोह के धागे तेरी उंगलियों से जा उलझे। ठीक है, सुन लेना, कितने डीप इमोशंस है गाइस। ओके ओके सो अभी मुझे गाइडेंस भी देखनी है कि मेरे व्यूअर्स को क्या करने की ज़रूरत है। आप लोगों को भी तो कुछ करना है ना, ऐसे थोड़ी ना कि बैठे बैठाए सब कुछ मिल जाएगा, नहीं, कुछ तो आपको भी करना पड़ेगा। ओके, देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से आप लोगों के लिए गाइडेंस, आपको क्या करने की ज़रूरत है। लेके प्रभु का नाम, जय siyaram. मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस इनकी करंट सिचुएशन पर। Mystery, explore the unknown, the unexpected awaits you. देखिए, आपको नई नई जगह को एक्सप्लोर करना चाहिए। यूनिवर्स चाहते हैं कि एक जगह मत बैठो, कहीं घूमने जाओ, नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करो, नए नए ऑप्शंस को एक्सप्लोर करो। ऐसा नहीं है कि एक ही जगह बंद गए आप। Help, the help you need is on its way, to keep watching for it. Universe किसी ना किसी वे में आपकी हेल्प कर रहे हैं, बट आपका ध्यान हेल्प के ऊपर है ही नहीं। आपका ध्यान तो पूरा का पूरा बाबू सोना पर है। वो मिस कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा। अरे वो जो कर रहा है उसको करने दो, आप वो करो जो यूनिवर्स आपसे करवाना चाहते हैं। मे बी यूनिवर्स किसी फ्रेंड के थ्रू या किसी और के थ्रू आपकी हेल्प करना चाह रहे हैं, बट आपकी आंखें तो खुली नहीं रही, आप तो सपनों की दुनिया में खोए हुए हो, दिन में सपने देख रहे हो। आंखें खोलो, रियलिटी को देखो। इस वक्त आपको क्या करने की ज़रूरत है, प्लीज़ उस पर फोकस कीजिए। ओके सो गाइस, ये थी छोटी सी रीडिंग। होप आपसे रेजोनेट किया। रेजोनेट किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय siyaram.